हेलो फ्रेंड्स, मैं रिंकू सिंह। आज मैं आप लोगों को Elephanta Caves के बारे में बताने जा रही हूँ। Elephanta Caves जो शैव धर्म से संबंधित है, 1987 में UNESCO के धरोहर स्थल में शामिल हुआ। इसको देखने का मौका मुझे इस बार न्यू ईयर के मौके पर मिला, जब मैंने Mumbai विजिट किया था वन वीक के लिए। मेरे बहुत सारे रिलेटिव्स वहाँ पे रहते हैं। Elephanta एक आइलैंड है, इसका स्थानीय नाम धारापुरी है। इसका Elephanta नाम पुर्तगालियों ने दिया वहाँ पर एक विशाल हाथी की प्रतिमा को देखकर। इस आइलैंड की आबादी 1600 है। यहाँ पर तीन छोटे छोटे गांव हैं, राजबंदर, श्वेत बंदर और मोर बंदर। तो जैसा कि मैंने बताया कि ये आइलैंड है, तो यहाँ पर आप कैसे जा सकते हैं? तो यहाँ पर जाने के लिए आपको Mumbai में गेटवे ऑफ इंडिया से एक फेरी पकड़ना पड़ता है, जो पर पर्सन ढाई सौ रुपये चार्ज करती है। फेरी यानी एक बोट, ढाई सौ रुपये का फेयर लगता है आपको, लगभग एक सवा घंटे का समय। हम भी फेरी में बैठे, बड़ा आनंद आया, ऐसा एक छोटा सा क्रूज वाली फीलिंग भी आई। और फिर इस फेरी ने हमें कुछ एक सवा घंटे बाद जब आइलैंड पे उतारा, तो उस आइलैंड पर हमने देखा कि एक मिनी ट्रेन चल रही थी, जिसका फेयर टेन रुपीज़ पर पर्सन था। उसमें बैठकर हम वहाँ तक पहुँचे जहाँ से केव तक जाने की चढ़ाई शुरू होती है। उस चढ़ाई को चढ़ते हुए थोड़ी थोड़ी वैष्णो देवी वाली फीलिंग आ रही थी। दोनों तरफ शॉप्स लगे हुए थे, खाने पीने की बहुत सारी चीज़ें मिल रही थी, बहुत सारे हैंडीक्राफ्ट ब्यूटीफुल आइटम्स। और खाने की बात करूँ तो बड़ा पाव तो बहुत यमी था एकदम, अभी तक उसका टेस्ट याद आ रहा है मुझे। ये Elephanta जो केव है, इसके बारे में ऐतिहासिक दस्तावेजों की थोड़ी कमी है। कहने का मतलब यह है कि ये प्रमाणित करना थोड़ा मुश्किल है कि यह किस काल का है, किन शासकों ने इसे बनाया था। हालांकि यहाँ पर हंड्रेड बीसी से ही प्रमाण मिलने शुरू हो जाते हैं, लेकिन ये पूरी तरह से निश्चित नहीं किया जा सकता कि इनका निर्माण, कंस्ट्रक्शन किसने करवाया होगा। हालांकि हम ये कह सकते हैं कि दक्कन में शासन करने वाले शासकों ने ही इसका निर्माण कराया होगा। जैसा कि दक्कन में हमें चंद्रगुप्त मौर्य के बाद सातवाहनों से लेकर वाकाटक, सातवाहन, वाकाटक, चालुक्य, राष्ट्रकूट, इन शासकों का हमें संदर्भ मिलता है और जाहिर है कि इन लोगों ने ही बनाया होगा। यहाँ पर कुल सात गुफाएं हैं। बेसाल्ट चट्टानों को काट काट कर बनाया गया है। सारे के सारे रॉक कट आर्किटेक्चर हैं, शैलकृत स्थापत्य हैं और सभी के सभी बौद्ध धर्म से संबंधित भी हैं कुछ, यानी सभी के सभी शैव धर्म से संबंधित नहीं हैं।
मुख्य गुफा संख्या यहाँ पर एक ही है। जो मुख्य गुफा है वो गुफा संख्या एक है और जो एक हॉल की तरह बना हुआ है। इसके अंदर एक मंदिर मिलता है हमें, शिव मंदिर मिलता है और उसके अंदर विशाल शिवलिंग था। इस मंदिर के चारों ओर प्रवेश द्वार बने हुए थे, जिस पर द्वारपाल बने हुए थे। हर दरवाजे पर दो द्वारपाल बने हुए थे। पिक्चर में आप देख पा रहे हैं और बहुत ही विशाल, देख के एक बहुत ही अद्भुत आभास हो रहा था एकदम से। मैं तो देख, मैंने जब देखा तो मैं देखती ही रह गई। ऐसा लग रहा था कि यहाँ पर शायद मैं कुछ भी मांगूंगी ईश्वर से, कुछ भी सोचूंगी ईश्वर से, शायद मैं डायरेक्ट कनेक्ट होंगी। यहाँ पर बहुत सारी मूर्तियाँ मिली देखने को। मूर्तियाँ ही खास रही इनकी। ये म्यूरल्स हैं जो पत्थर में उकेरे, उकेरा गया है इसको, और इसके साथ कुछ पेंटिंग्स भी हैं जो गुफा की छतों में बनाए गए हैं, फ्रेस्को स्टाइल है अजंता की तरह। तो बहुत सारी मूर्तियां देखने को मिली यहाँ पर, जिसमें कि अंधकासुर वध की प्रतिमा जो अज्ञान पर विजय का प्रतीक है, नटेश्वर शिव की प्रतिमा जो जिसमें अर्धनारीश्वर रूप उनका दिखाया गया है, गंगाधर शिव की प्रतिमा मिली देखने को जिसमें गंगावतरण को दिखाया गया है कि किस तरह भागीरथ के तपस्या पे गंगा जब नीचे उतर रही हैं उनको धारण कर रहे हैं शिव, और उनके बाजू में पार्वती भी हैं, दाईं तरफ पार्वती की भी मूर्ति है और पार्वती दूसरी तरफ मुंह करके खड़ी हैं। ऐसा दिखाया गया है कि उनके रहते हुए एक दूसरी स्त्री को शिव धारण कर रहे हैं तो वो थोड़ी जेलस हो रही हैं, मुंह दूसरी तरफ करके खड़ी हैं वो, पर सौम्यता के साथ मुस्कुरा भी रही हैं। पर मैं ये बताना चाहती हूँ कि यहाँ की जो सबसे खास प्रतिमा रही वो सदाशिव का प्रतिमा है, सदाशिव त्रिमूर्ति की प्रतिमा है, जिसमें सेंटर में महादेव हैं और इनके बाईं तरफ अघोर या भैरव की प्रतिमा है, मूछे मूछे बनी हुई ये विनाशक स्वरूप हैं वे। दाईं तरफ वामदेव या उमा की प्रतिमा है जो सृजन के प्रतीक हैं, नारी पक्ष को ये रखते हैं, और शिव मध्य में। बहुत ही अद्भुत प्रतिमा है ये और देख करके आप एकदम अमेज्ड रह जाएंगे कि पत्थर को काट काट कर कलाकारों ने ऐसी प्रतिमा बना दी है जो कि आज इतने इंजीनियरिंग के बाद हम सोच सकते हैं, बना सकते हैं, पर शायद वो जो भाव है वो शायद हम न दे पाएँ। तो बहुत ही अद्भुत था।
पाँच बजे ये बंद हो जाता है, तो हम लोग थोड़े लेट हो ही गए थे। निकलते निकलते वहाँ से अंधेरा हो गया था, गुफाओं के अंदर ऑलरेडी अंधेरा था। तो वहाँ से हम लोग फिर चले, चलते हुए मिनी ट्रेन बंद हो चुका था और बस हम लोग पैदल ही वहाँ तक आए जहाँ से बोट ने हम लोगों को फेरी ने छोड़ा था। और वो जल्दी जल्दी सर सारे लोगों को एक एक करके चढ़ा रहे थे बोट पर, क्योंकि अब अंधेरा हो रहा था, वैसे ही रिस्क भी बढ़ रहा था। उधर से लौटते हुए गेटवे ऑफ इंडिया की लाइटिंग हो चुकी थी। उसके सामने जो ताज होटल है जिस पर आक्रमण हुआ था आतंकवादियों का, वहाँ पर ओल्ड ताज भी है और न्यू ताज भी, उसकी लाइटिंग हो रखी थी। सी के अंदर से उनको देखने में, फेरी से उनको देखने में बहुत ही अद्भुत लग रहा था, बहुत अच्छा लग रहा था। तो कुल ये मेरा एक्सपीरियंस बहुत ही मज़ेदार रहा। और मैं आपसे भी कहूँगी कि जब भी Mumbai विजिट करो तो आप Elephanta Caves देखने ज़रूर जाओ, क्योंकि ये आपका एक ऐतिहासिक धरोहर है और बहुत ही आसानी से आप देख सकते हैं। वैसे महाराष्ट्र में मैं आपको बता दूं कि महाराष्ट्र में कुल इस तरह 900 गुफाएं हैं जो बौद्ध धर्म, जैन धर्म और हिंदुइज्म से संबंधित हैं। सबसे ज़्यादा पश्चिम में हम लोगों को इस तरह के रॉक कट Caves और आर्किटेक्चर हम लोग को देखने को मिलता है। तो उम्मीद है कि आप लोगों को अच्छा लगा होगा ये मेरा पूरा ट्रैवल एक्सपीरियंस, और ऐसे ही मैं एक्सपीरियंस आप लोग के साथ आगे भी शेयर करती रहूँगी। Thanks for watching this session. मिलते हैं फिर ऐसे ही एक रोचक अनुभव के साथ। Bye bye.